हेलो गाइस, नमस्कार। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि ब्लॉग में किस तरह से आपको एक आर्टिकल्स अगर लिखते हो तो उसमें keyword placement kaise किया जा सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको एक प्रूफ दिखाता हूं कि अगर मैं यहां पर जाकर सर्च करता हूं कि केजीआर क्या होता है, इसमें मैंने एक आर्टिकल्स भी लिख रखा है। यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ तो देख सकते हैं, जैसे मैं सर्च करूँगा तो ये मेरा आर्टिकल्स है जो मैंने कुछ दिन पहले पब्लिक किया था ये ब्लॉग चैनल पे, ब्लॉग पे। तो वहाँ पर मुझे सबसे पहला रिजल्ट शो हो रही है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दूसरे नंबर पर जो मेरे वेबसाइट का लिंक आ गया है, यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पर जो दूसरे लोग हैं और मुझे सेकंड नंबर पर मुझे रैंकिंग मिली है। यहाँ पर मैंने बताया था कि कैसे केजीआर को क्या कहते हैं, कीवर्ड गोल्डन रेशियो क्या होता है, कैसे इसे यूज कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग मैंने फुल आर्टिकल्स लिखा था और इस पर एक डिटेल से वीडियोज भी बनाया था कि किस तरह से केजीआर टेक्निक को यूज करते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से आपको keyword placement करते हैं ताकि आपको गूगल में रैंकिंग मिले, टॉप टेन पोजीशन पर रैंकिंग मिले। क्योंकि कहीं ना कहीं डिपेंड ये करती है कि अगर आप अच्छी तरह से कीवर्ड को प्लेसमेंट करते हैं तभी आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल भी मिलता है। गूगल में Rank होने की वजह से ही आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाता है। देख सकते हैं मैंने हाल ही में मेरा ये गूगल एडसेंस का अप्रूवल इस साइट से अप्रूव हो गया है, जो कि संदीप हब डॉट इन आप ही जाके चेकअप कर सकते हैं। और भी मैं एक और दिखा देता हूं जो कि आपको शायद पूरा सबूत हो जाए कि किस तरह से मेरा आर्टिकल्स Rank कर रहे हैं। आर्टिकल्स Rank करने की मुझे एक ही वजह मुझे अच्छी तरह से लगती है कि मैंने अच्छी तरह से कीवर्ड को प्लेसमेंट कर रखा है, इसीलिए मुझे गूगल में आर्टिकल्स को Rank कराना बहुत आसान बन गया है। आप भी गूगल में अगर अच्छी तरह से पोस्ट लिखते हैं, उस पर अच्छी तरह से एक अच्छा से कीवर्ड को प्लेसमेंट करते हैं तो गूगल में आर्टिकल्स आपका भी Rank होना शुरू हो जाएगा। गूगल में आर्टिकल्स Rank करने का मतलब ये हुआ कि अगर आपके आर्टिकल्स Rank करेंगे तो उस पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग ट्रैफिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ही मैंने सर्च किया how to get traffic on blogspot, कैसे लाएं, यहाँ पर मैंने सर्च किया तो जैसे ही यहाँ पर देख सकते हैं तो मेरा यहाँ पर टॉप टेन में आ रहा है, टॉप टेन पेजेज में आ रहा है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा यहाँ तो कैसे दिखेगा कि कौन सा मेरा पेज कहाँ पर Rank कर रही है। उसके लिए मैंने यहाँ पर गया और यहाँ से सर्च किया, मैं अपना लिंक सर्च करूँगा तो यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा कि मेरा यहाँ पर ये Rank कर रहा है। मैंने एक इस पर एक आर्टिकल्स लिखा था कि जो कि यहाँ पर देख सकते हैं hundred percent how to get AdSense यहाँ पर लिखा था मैंने, how to get traffic on blogspot. यहाँ पर मैं रैंकिंग भी बात करूँगी कितने Rank पर मुझे Rank मिली है यहाँ पर टॉप टेन में। तो यहाँ से मैं इसको इनेबल कर लेता हूँ। तो हाँ, मुझे सत्रह यानी कि सत्रह नंबर पर मुझे रैंकिंग मिली है, जो कि यहाँ पर मेरे ही वेबसाइट है, आप देख सकते हो। तो किस तरह से आपको एक अच्छी तरह अच्छी से आपको कीवर्ड को प्लेसमेंट किया जाता है, कीवर्ड कैसे रिसर्च किया जाता है, इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आप चाहे तो देख सकते हैं कि किस तरह से keyword research कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको वहाँ से देख लेनी है। सबसे पहले मैं आपको बात कर लेता हूँ कि किस तरह से आपको keyword placement किया जाता है।
अब मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि एक आर्टिकल्स मैंने लिख रखा था, ऑलरेडी से पब्लिक भी कर रखा था, इसी को एनालाइज करके बताएंगे कि कैसे कीवर्ड को प्लेसमेंट किया था ताकि ये मेरा Rank हो रहा था, जो मैंने आपको अभी भी दिखा दिया था कि मेरा यहाँ पर देख सकते हैं सत्रह नंबर पर Rank हो रहा है। तो इसमें कैसे मैंने कीवर्ड को प्लेसमेंट किया था जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने इस कीवर्ड को टारगेट किया है। जो भी कीवर्ड्स को आप टारगेट करना चाहते हो उसको सबसे पहले आपको एक आपको नोटपैड में भी रख लेना है या फिर जहाँ लिख के रख सकते हो। तो मैंने इस कीवर्ड को टारगेट किया था, तो मेरा ये मेरा कीवर्ड पर मैंने टारगेट किया था कि मैं अगर मैं इस कीवर्ड को Google में सर्च करूंगा तो मेरा वेबसाइट यहाँ पर डेफिनेटली आना चाहिए। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कंट्रोल प्लस एफ मैं यहाँ पर दबाऊंगा और यहाँ से मैं इस कीवर्ड को प्लेस कर दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पांच कीवर्ड्स इस आर्टिकल्स में लिखा है, सिर्फ इस आर्टिकल्स में पांच कीवर्ड्स को ऐड किया है, जो कि यहाँ पर लाइव आपको देखने को मिल रहा होगा। मैं यहाँ पर थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर देख सकते हैं पांच रिजल्ट्स देखने को मिल रहा होगा। तो मैंने पांच बार ही इस कीवर्ड्स को इस आर्टिकल्स में पब्लिक किया था, यानी कि प्लेसमेंट किया था, तभी मेरा Google में Rank होना शुरू हो गया है। देख सकते हैं यहाँ पर आपको जहाँ जहाँ मैंने कीवर्ड को पब्लिक किया था वो मैं यहाँ पर लगा दिया था, यहाँ पर ऑटोमेटिक हाईलाइट हो रही है, फिर से शुरू से हो गई है। तो मैंने कहाँ कहाँ किया था, जैसे मैं बता देता हूँ कि मैंने यहाँ से शुरू में हेडिंग में किया इस कीवर्ड को। हेडिंग में डालने के बाद मैंने सिर्फ यहाँ पर क्या किया कि जब हेडिंग से शुरू किया तो यहाँ पर भी मैंने लिख रखा था कि how to get traffic on Blogspot. इसके बाद मैंने क्या किया कि कुछ यहाँ पर छोड़ दिए और मैंने एक इमेज यूज किया। इमेज जो भी यूज करते हैं तो उसको एसईओ करने के लिए उसमें कीवर्ड को ऐड करने होते हैं, जिसके लिए आपको सेटिंग में यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर एल टेक्स्ट में भी वही कीवर्ड्स को मैंने डाल रखा है और यहाँ टाइटल टैग्स में भी वही कीवर्ड्स को डाल रखा है। उसके बाद मैंने इसको नीचे चले आया और यहाँ से मैंने एक हेडिंग को बना लिया, जिसको माइनर हेडिंग भी बोलते हैं। माइनर हेडिंग को बना लिया, ऊपर में मैंने सब हेडिंग को बना रखा था। माइनर हेडिंग को बनाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं मैंने नेक्स्ट कीवर्ड जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर मैंने भी इसी कीवर्ड को टाइटल किया और यहाँ से भी मैंने लास्ट में भी सिर्फ इस कीवर्ड को रखा है और बीच में मैंने कहीं भी इस कीवर्ड को टारगेट नहीं किया है। हाँ, ये कह सकते हैं कि मैंने कुछ कीवर्ड को टारगेट कर रखा था, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं how to get, इस कीवर्ड को मैंने भी टारगेट कर रखा था जो कि यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, जिसके लिए मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। फिर से मैं कंट्रोल पर सेव कर लेता हूँ, उसके बाद मैं इस कीवर्ड को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। इस कीवर्ड की बात करें तो यहाँ से देख सकते हैं मैंने वही कीवर्ड है, सिर्फ मैंने हंड्रेड परसेंट को रिमूव कर दिया है और ये वाला कीवर्ड को मैंने ऐड कर रखा है। इसको मैंने ग्यारह बार अपने पोस्ट में लिख रखा है, जो कि यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो आई ओवरऑल मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पर ये देखने को मिल रहा होगा कि मैंने हर एक पोस्ट में, हर एक पेज में मैंने आर्टिकल्स में यहाँ पर एक कीवर्ड्स को टारगेट कर रखा था, लेकिन मैंने उसको अलग अलग तरीके से कर रखा था। क्योंकि अगर आप ये सोचते हैं कि मैं एक ही आर्टिकल्स में बहुत सारे कीवर्ड को ऐड कर दूँ, तीस पैंतीस चालीस को, तो आपको बहुत गलती हो जाएगी, आपको बहुत ज़्यादा आपको लॉस हो जाएगी। क्योंकि यहाँ पर अगर आपको प्रूफ की बात करूँ तो यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, गूगल सर्च सेंट्रल में यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप एक ही कीवर्ड को हर एक वर्ड में एक सेंटेंस में आप बहुत सारे कीवर्ड को ऐड करते हो तो यहाँ पर लिखा हुआ है इवेंट यहाँ पर दिख रहा को हम एक ही कीवर्ड को अगर आप ऐड करते हो तो यहाँ पर इरिलेवेंट कंटेंट यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, इरिलेवेंट यहाँ पर वर्ड्स देखने को मिल रहा होगा। Google के नज़र में आपको एक ब्लॉक कर दिया जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं ब्लॉक कर देता है। और यहाँ पर इन्होंने एक एग्जाम्पल भी दिखाया है, एग्जाम्पल से भी इन्होंने बताया है कि कैसे आपको ब्लॉक कर दिया जाता है। यहाँ पर साफ इन्होंने मेंशन किया है कि रिपीटिंग द सेम वर्ड्स और phrase so often that it sound unnaturals, और एग्जाम्पल यहाँ पे बताया है। एग्जाम्पल इन्होंने एक बताया है कि जैसे एक लिया गया है एग्जाम्पल, इन्होंने यहाँ पर एग्जाम्पल में लिखा है बी सेल्स, मैं यहाँ पर पढ़ के नहीं दिखाऊंगा, लेकिन मैं आपको जो जो कीवर्ड इन्होंने यहाँ पर टारगेट करना है किया है और हम लोग को बताने की कोशिश की है वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर बार बार अगर एग्जाम्पल को आप ध्यान से पढ़ोगे, यहाँ पर मैं जूम कर लेता हूँ, आप एग्जाम्पल को ध्यान से पढ़ोगे तो आपको एक चीज़ कॉमन देखने को मिल रहा होगा जो कि मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर थोड़ा जूम कर लिया और यहाँ से आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने एक ही कीवर्ड को बहुत ज़्यादा टारगेट किया था, जो कि यहाँ सेल यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा कीवर्ड्स। फिर इस कीवर्ड को यहाँ पर कस्टम और यहाँ पर देख सकते हैं, फिर इस कीवर्ड को यहाँ पर डाल रखा है, फिर इस कीवर्ड को यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से भी इस कीवर्ड को लगा रखा है जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। फिर दोबारा इस कीवर्ड को यहाँ से लगा के रखा है, देख सकते हैं कस्टम के लिए वही कीवर्ड है, सिर्फ इन्होंने थोड़ा सा अदल बदल कर दिया है और यहाँ पर भी एक ही कीवर्ड लगा रखा है, यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह से आपको नहीं यूज करने हैं क्योंकि ये दो लाइन का सिर्फ सेंटेंस ही है और यहाँ पर इन्होंने कितने बार यूज किया, छः छः बार इन्होंने यूज किया है सेम कीवर्ड को। तो इन्होंने इस Google की नज़र में इरिलेवेंट यहाँ कीवर्ड्स की नज़र हो जाती है, इरिलेवेंट कीवर्ड्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है। I hope कि आप लोग समझ गए होंगे कि कोई भी आर्टिकल्स लिखते हैं तो उसमें keyword placement kaise किया जाता है। ओवरऑल आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि किस तरह से अपने वेबसाइट में या ब्लॉग में जो भी हम लोग keyword placement करते हैं कैसे किया जाता है, उसको हम लोग कैसे हेडर टैग में कैसे यूज कर सकते हैं, वहाँ पर हमें अगर माइनर हेडिंग भी बनाना है तो किस तरह से वहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ओवरऑल इसका मैं पार्ट टू भी लाऊंगा, अगर आप लोग डिमांड करोगे तो मैं प्रैक्टिकल होकर बताऊंगा, प्रैक्टिकल में बताऊंगा कि किस तरह से आपको यहाँ पर करने होते हैं, जो कि कीवर्ड्स कैसे प्लेस यहाँ पर प्लेसमेंट किया जाता है। अगर मैं बात करूं तो इसी तरह के कंटेंट अगर देखने में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का कंसिडर कीजिएगा। कमेंट में बताइएगा कि कैसे वीडियो लगा। और सबसे पहले ये बात मैं बताना चाहता हूं, हमारे इस YouTube Channel पर बहुत सारे ब्लॉग का रिव्यू सीरीज चल रखा है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप भी अपने ब्लॉग का अगर रिव्यू करवाना चाहते हैं तो मुझे Instagram पर फॉलो करने के बाद आप अपने ब्लॉग का लिंक भेज सकते हैं और मुझे आप क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या एग्जैक्टली इशू आ रही है, जो मुझे Instagram पर शेयर कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं एक आपको एक और बात ऐड करना चाहता हूं कि कल मैंने मुझे मैं इन एक कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि कैसे 100% Google AdSense का अप्रूवल जो कि मुझे मिल गया है, my method है जो आपको यहाँ पर देख लेनी चाहिए इस वीडियो को। अभी तक जो लोग वीडियोस देख रहे हैं अभी तक वो छोड़कर नहीं गए हैं तो उसको मैं स्पेशल thank you बोलना चाहता हूँ। ओवरऑल आपको एक अच्छी खासी नॉलेज हो गई होगी किस तरह से कीवर्ड को प्लेसमेंट कर सकते हैं अपने ब्लॉग या वेबसाइट में। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।